मानस 50 सेकंद तो मानसांद बने रहिये अब 40 सेकंद पर प्रमोचन किया जाएगा मानस 35 सेकंद मानस 30 सेकंद मानस 25 सेकंद ठीस्टु वेस्टु पीप अवन ऐस्ट्स एकन्स एंसे पाक्ष्ट Um 9 7 6 5 4 3 2 1 0 प्लस 5 सेकंट लिफट फ्लवी को सफल उत्थापन और इसके साथ प्रथम भार्तिये सोर अंतरिक्ष यान सुर के तेज से विध्यान कु प्रकाश करने एक और कदम है अंतर ग्रहिय सफर में भारत के उफस्तेते सिद्ध करने का आप देख रहे हैं PSLVC 57 प्रतम चरंड पुरी तरह सामान्य यहूंग ओर कि प्रकर के ख्रät झालि को में आपूर्ज इसकार अंतर एंध्या टेंट-च बार्या कि व्रें डैसिर्टर प्र देख और के उड़ बार्फव complaint नेविशल थे डेहां ग्यान है दो बार्य समान ग्यान एक स्वार्ज बार्ष प्रेंस fan जैसा कि निर्धारित है ग्राउंड लेड़ स्ट्रपॉन को सब्रेट कर दिया गया है और प्रसंचरण का निश्पादन सामान्य है इस घटना करम में अगला एयर लेड़ स्ट्रपॉन को यान से प्रिथक कर दिया जाएगा जी जी आइसकी भी पुष्टी हो गई है इस ट्रपॉन को सफलता बूर प्रिथक कर दिया गया है यह थैसे कि प्रजुलां काल के पश्चाथ उसे भी प्रिथक कर दिया गया है प्रिथक कर दिया गया है स्ट्य प्रिथक wahr प्रिथक्ष्ट्वन की प्रिथक्ष्ण प्रिथक्ष्ट्वन है इसमें विकास इंचेंदवरा आट्ग्टीन का प्रणोध उत्पन होता है और इसका प्राजुलां काल लगग गग 150 जकन का होगा shar and port overs tracking stations, presently acquire signals. flight path closely matching the prediction. plus three minutes वर्थमान में यान close loop guidance के अंतर टीज है second stage performance normal यान के उचाई 106 km जथा सभेक्ष केती 3 km प्रती सेकंड the velocity addition in PS2 regime is going to be from 2 km per second to 4.9 km per second the payload fairing covering the Aditya L1 spacecraft has been separated the current altitude of the launch vehicle is 118 km relative velocity exceeding 3.8 km per second यहां यान अब घने वाता वरंड से बाहर जा चुका है इसलिए उश्मा कवच की जरूरत नहीं रह जाती है और इसकारण इसे यहां से प्रिथक कर दिया जाता है second stage performance normal दितिये चरण वर्तमान में रणो दुत्पन करता हुआ और यान पूरी तरह सामाने प्रदर्शन करता हुआ अपने अनुमानित पत की ओर बढ़ रहा है second stage separated, third stage ignited दितिये चरण को भी सफलता पूर वर्त यान से प्रिथक कर दिया गया है उसके प्रजोलन काल समाप होने पर और दितिये चरण जो की ठोस नोदक पर आधारी चरण है इसे इसका प्रजोलन शुरू हो चुका है we are close to five minutes past the launch time presently the third stage of PSLV is operational developing nominal thrust plus five minutes तितिये चरण में 7.6 ton के ठोस नोदक का प्रजोलन काल 117.7 second का होगा इस दौरान या 240 किलो न्यूटन का प्रणो दुत्पन करेगा वर्तमान में यान की उचाई 134 किलो मेटर तथा सापेक्ष गती पांच दश्रम लो नौ 6 किलो मेटर पती सेकेंड जैसा कि हम जानते हैं PSLV सबसे विश्वस निय रॉकेट रहा है इस रोका वैसा ही प्रजर्शन करता हुआ एक और मिशन PSLV C57 का 6 किलो groundwater analysis 20 memory सेकेंड च्रजर्शन nuclear ऑममटर memory में सेकेम एक रहा हैं फिications विश्वस रidents अन्या लॉकेट। अच परजर्शन क्रफ़घ्वस प्रचब को ओार स Czyं अ लॉकेट रहा जैसे विया देन सर स्वार्शन दैसम, ऑय mister बड़र प्रवस कि उनेशनiser को जी हाँ, अभी कुछी एक्षणों में PS3 का फ्रजिलन कालसम आप्ट हो चुका है और कोस्टिंग फेज इसके बाद जारी रहेगा वेहिकल इन कम्बाइंड होस्टिंग फॉर अप्रक्सिमेटी तौहंडर्ड सेकंड्स वेहिय प्रजिलक के निखिक miał खाना प्रॉप्टी हुटाम कंड्सिमेटी आपिक त्यूं ङूँआ बदूर्ड प्रॉप्ट्सीध थी प्रे-दिलन कि व्रॉपया ट्रॉप्ट ठॉट्सिंग स्ट्रipर चटार पिसिए अपली तो अचिव टे उछिव गो करका दो टेंस पडार्ट के अधनैज तोच उच्यalen था equatorial plane. EOP exceeding 300 degrees is helpful in mission planning to achieve hollow orbit around L1 with minimal propellant expenditure. वर्दमान में PS3, PS4 combined coasting phase जारी है. यान के विचाई 170 km रथा साफिक्ष गती 17.32 km प्रती सेकंड है. वेहिकल प्रफॉमंग नर्माल प्रूप्ट टूप्ट नाइन तुड और अधित एल्च था नो प्रूपट अच्छाइंट प्रूपड था नूट अजिए प्रूट अटूप। श्यर्वान आभाण अच्छवान येश्य बहुत्र शेड़ जुक्रवान ऑनरखाश ज्वन्दारश्या ज्यूर शेड्वान वन्धवान शेस्या तेपको ब्रह्मान बहांड़स्या असाये वाचर्कृति भर्वत्ी ज्रहति ज्यूजगत् this mighty jewel the light of eastern sky who generates operates and destroys the universe while the energy of sun after having filtered by the atmosphere is available for the sustainance of earth the explosive phenomena in sun and the solar flares are a cause for concern to the spacecraft and human space missions the vantage point for such observations is a place in between the sun and earth third stage separated now we have a successful separation event of the third stage of PSLV it is approximately 900 seconds plus 10 minutes jihant Ritya Charan ko safalata puru ak prithak kar diya gaya hai aur ab ps4 coasting phase par hai ish dauraan koi bhi pranodotpan na nahi ho ra hai yaan praapta samvek se aage barhta hua aur nirdharit pad ka anukaran karta hua ja ra hai we are 627 seconds from the launch for another 600 more seconds also we will be getting tracking data from the bayax ground station your coasting phase lag bhaag 900 second ka hooga ish dauraan hum aapko kuchh jahankari dayta hai langrange point se jodhi kuchh rochak tathya bhi hai jayse ki is point ka naam ek italian french granita gya joseph loig langrange ke samaan me rakhha gya tha hunnhoonne 1972 mein isse aapni takniki prapatre general three body problem mein varnit kiya hai lekin isse pahle bhi tine point l1 l2 aur l3 ko khojnay ka shriya swiss ganitagya leonard ayler ko jata hai l1 point per nasa ne pahle hi solar and heliospheric observatory soho ko pohuncha chuka hai aur vishwaprasidh james webb telescope ko l2 langrange point per asthapit kiya gya hai l1 ki prithvi se suri ki disha me duri lag bhaag 15 lakh km hai aur isse hum astronomical unit me point oh one astronomical unit keha sakte hai ya prithvi se suraj ki duri ka keval ek prateeshat hai the vantage point for observing sun is a place in between the sun and earth where direct visibility exists to the sun while continuous communication link exists with the earth these observations will generate a forewarning about disturbances in near earth space environment which could pose danger to the communication systems and spacecrafts various thermal and magnetic phenomena on the sun are of extreme nature which cannot be replicated in labs the best way is to observe the sun up close the distance between the earth and sun is approximately 150 million kilometers at the central region of the sun known as core the temperature can reach as high as 15 million degrees celsius power source for the sun is nuclear fusion of hydrogen atoms that takes place in the core the visible surface of sun is relatively cool and has the temperature of about 5500 degrees celsius the aditya l1 spacecraft is planned to be placed in a hollow orbit around the lagrangian point vehicle performance normal or l1 of the sun earth system which is about 1.5 million kilometers from earth roughly one percent of the distance to sun a hollow orbit is a periodic three-dimensional orbit near the lagrangian point in the three body problem of orbital mechanism the object in this orbit stays in place by the gravity of earth and sun it requires little energy for station keeping several probes have been placed in space to observe the sun by various space agencies lagrange's point l1 is a great location for solar explorers such as aditya l1 as it allows for an unobstructed view of the sun that is never eclipsed by earth at l1 aditya l1 will join spacecraft such as isa nasa solar heliospiric observatory or soho which has been at l1 since 1996 lagrangian point होते हैं पृत्वी और सूरु के बीच इन पॉइंट में अंतरिक्षियान को भेज कर कम से कम इंधन की खपत पर या उस स्थान पर अंतरिक्ष प्रयोगों को अध्यन के लिए बनाए रखा जा सकता है अधिते लवन उग्र को भी ऐसे ही लेंगराइज पॉइंट वन पर इस्थापित किया जा रहा है अंतरिक्षियान को यहां तक पहुँचने में 125 दिन का समय लगेगा इस लेंगरेंज पॉइंट के कुछ फाइदे होते हैं जैसे हम यहां आधित L1 के बारे में बात कर रहे हैं तो यह अंतरिक्षियान लेंगरेंजिन पॉइंट वन के पास जाएगा और यहां ऐसा पॉइंट है जहां से सूर्य को बिना किसी गरहन या रुकावट के निरंतर देखा जा सकेगा और अध्यान किया जा सकेगा दूसरा फैदा यह कि विबिन मापन या विशलेशनों के लिए किसी भी तरह की रुकावट या कमी नहीं आएगी वायू ना होने की वज़े से इससे दूर तक स्पष्ट देखा जा सकेगा लेंगरेंज पॉइंट पर इस वेजशाला को रखने का मुख्य कारण यह भी है कि यहां उग्रा लगबग स्थिर रहेगा और उग्रा के अभिवर्ति नियंतरन के लिए अधिक इंदन क्या वशक्तान नहीं होगी वर्तमान में PS4 चरंड का कोस्टिंग फेज जारी है अब यहां के उचाई 280 किलोमेटर तथा सापक्ष्ट गती 7.18 किलोमेटर प्रती सेकेंड है अब यह उचित अभिवर्ति प्राप्त कर पुन प्रज्वलित किया जाएगा अब यहां अभी रेंज ओप्रेशन डिरेक्टर ने इसकी पुष्टी की चतुर्थ चरंड का प्रज्वलन शुरू हो चुका है यह पुनव प्रज्वलन है PS4 का कोस्टिंग फेज के पश्चा यह वास्तव एक समय पे हमें यहां अकडे उपलब्द हो रहे हैं कुरू स्टेशन से वेवाबबी सटेशन से रेंज ऑपरेशन डिर्यक्टर तरियक्टर हैस कंफर्म्न ने सिकंद बां कमेंट समय में लिए PS4 स्टेशन से एराउंट 14 मोर मिनट्स पोल पर इस्पेस्ट्राफ्ट इंजेक्शिन पाइस और मिशनों को नासा इसा जर्मादा इसा जर्मादा अज़स तरजार था वापल आचुका है इस्थी कर गी गई है थे अधित्या घ्रवन को ओन करिशधता से तिन अधारत पक्षा में स्थाविक करिया गया है इसके बाद वह अपने आगे की सफ़र जारी रखेगा L1-Point के लिए. Do join us for the address by Chair Minister of Secretary Department of Space, G.S. Sopna. सबी दो रखों को शुब कानाया पदाया समिशन के सब्सक्राइब के लिए. अब हम आपको लिए चलते हैं अध्यक्ष महोदाय के addressing के लिए.